हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का champions of G A YouTube channel में। आज दो नवंबर है और मैं Jaydeep Singh Rathore आज आपके लिए दो नवंबर के Currentaffairs लेके आ रहा हूँ। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप अगर इस चैनल से नए जुड़ रहे हैं तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि रोज़ के वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। और आप इस वीडियो की Pdf file को भी डाउनलोड कर सकते हैं, इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। तो फ्रेंड्स, Currentaffairs स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है हमारा, विश्व कारपोरेट खेलों की मेज़बानी कौन सा देश करेगा? तो विश्व कारपोरेट खेलों की जो मेज़बानी है इस साल कतर करेगा। ओके, तो कतर की राजधानी दोहा में इस साल के विश्व कारपोरेट खेल जो है वो आयोजित किए जाएंगे और ये इसका तेईसवां संस्करण होगा। और कतर की राजधानी दोहा है और कतर के अंदर जो मुद्रा चलती है उसका नाम है कतरी रियाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, emerging trends in aviation engineering and logistics पर आई ए एफ सेमिनार का आयोजन कहां संपन्न हुआ है? यहाँ पे मैं टर्म के बारे में बता दूं आपको, आई ए एफ, तो आई ए एफ का पूरा नाम होता है इंडियन एयर फोर्स। तो इंडियन एयर फोर्स का दो दिवसीय सेमिनार जो है इसका आयोजन नई दिल्ली में संपन्न होगा। तो और इसका जो उद्घाटन है वो करेंगे air chief marshal Birendra Singh Dhanoa. तो emerging trends in aviation engineering and logistics पर आई ए एफ का जो सेमिनार है दो दिवसीय, उसकी जो शुरुआत है वो नई दिल्ली में हो चुकी है। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड, दो हज़ार अठारह महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप के लिए ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? तो महिला विश्व कप मुक्केबाजी का चैंपियनशिप का जो इस साल का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है उनका नाम है एम सी मैरी कॉम। तो एम सी मैरी कॉम मणिपुर की है और ये पांच बार विश्व चैंपियन और एक बार ओलंपिक कांस्य पदक विजेता है। और एम सी मैरी कॉम को हम सुपर मॉम के नाम से भी जानते हैं और ये मणिपुर की है। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर चार, पर्यटन मंत्री के जी अल्फोंस ने U N W T O के कार्यक्रम और बजट समिति की बैठक में हाल ही में भाग लिया है। यह बैठक जो थी कहाँ पर आयोजित हुई थी? तो मैं बता दूं आपको कि इस बैठक का जो आयोजन है वो मनामा में हुआ था और मनामा जो है वो बहरीन की राजधानी है। ठीक है, यहाँ पे एक टर्म आया है U N W T O, इसका फुल फॉर्म होता है United Nations World Tourism Organization. Okay, और ये इसका एक सौ नौ नंबर का सत्र था और मैं आपको बता दूं कि दो हज़ार इक्कीस तक भारत इसकी अध्यक्षता करेगा। तो हमारे जो पर्यटन मंत्री है के जी अल्फोंस, वो मनामा, बहरीन की राजधानी मनामा में इस बैठक में भाग लेने के लिए गए थे। ठीक है, और हमारे जो के के जे अल्फांस जो मंत्री है ये सुंदरगढ़ उड़ीसा से लोकसभा सांसद है। अगला प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर पाँच, सोरा जलानिधि योजना किस राज्य में शुरू की गई है? तो ये जो योजना है सोरा जलानिधि, ये हाल ही में उड़ीसा में आयोजित की गई है। ठीक है, तो सोरा जलानिधि जो है ये सौर पंप सिंचाई प्रणाली है। इस योजना के तहत उड़ीसा के किसानों को दो हज़ार पाँच सौ एकड़ भूमि सिंचाई करने के लिए नब्बे प्रतिशत यानी कि नब्बे परसेंट सब्सिडी पर लगभग पाँच हज़ार सौर पंप वितरित किए जाएंगे और इसकी घोषणा वहाँ के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने की थी। और उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर है। तो सोरा जलानिधि योजना जो है हाल ही में उड़ीसा में शुरू की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस अभिनेता ने एफ टी I I के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया है? तो एफ टी I I यानी कि Film and Television Institute of India के अध्यक्ष पद से हाल ही में अनुपम खेर ने इस्तीफा दे दिया है और इन्होंने अपना इस्तीफा भारत के सूचना और प्रसारण मंत्री श्री राज्यवर्धन सिंह राठौर को सौंपा है। इन्होंने यह कहा है कि ये काफ़ी बिजी है, यानी कि इनका शेड्यूल काफ़ी बिजी है, इसलिए यह इस पद पर अब और ज़्यादा कार्य नहीं कर सकेंगे। तो व्यस्तता के चलते अनुपम खेर ने Film and Television Institute of India यानी कि एफ टी I आई के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया। ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सात, हाल ही में भारत की बिना इंजन वाली किस ट्रेन का लोकार्पण रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष अश्विनी लोहानी ने किया है? तो ये बिना इंजन वाली भारत की पहली ट्रेन है और जिसका नाम है ट्रेन अठारह। तो मैं आपको बता दूं ट्रेन अठारह जो है ये भारत की बिना इंजन वाली ट्रेन है जिसका लोकार्पण जो है वो भारत के रेलवे बोर्ड के जो अध्यक्ष हैं जिनका नाम है अश्विनी लोहानी, उन्होंने किया है। ठीक है, और इसका निर्माण आई सी एफ के द्वारा किया गया था। आई सी एफ यानी इंटीग्रल कोच फैक्ट्री के द्वारा किया गया है और ऐसा माना जाता है कि इसकी जो गति है वो लगभग एक सौ साठ किलोमीटर प्रति घंटा रहेगी और ये जो भारत की सबसे तेज गति से चलने वाली शताब्दी एक्सप्रेस है उसका स्थान लेगी और इसकी जो लागत है वो सौ करोड़ रुपए के लगभग है। ओके, तो इस ट्रेन का नाम है ट्रेन अठारह। ये भारत की बिना इंजन वाली ट्रेन है। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर आठ, हार्वर्ड विश्वविद्यालय द्वारा किसे ग्लिट्समैन ग्लिट्समैन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो हार्वर्ड विश्वविद्यालय द्वारा ग्लिट्समैन प्राइज से इस साल मलाला यूसुफजाई को सम्मानित किया गया है। और मैं आपको बता दूं कि मलाला यूसुफजाई को वर्ष दो हज़ार चौदह में नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। तो वर्ष दो हज़ार चौदह का जो नोबेल पुरस्कार दिया गया था शांति के क्षेत्र में, वो दो लोगों को दिया गया था, एक तो मलाला यूसुफजाई को और एक कैलाश सत्यार्थी को। ओके, तो मलाला यूसुफजाई पाकिस्तान की है और कैलाश सत्यार्थी जो है वो भारत के हैं। और कैलाश सत्यार्थी जो है इन्होंने दो हज़ार चौदह में जब इनको नोबेल पुरस्कार मिला था तो इन्होंने भारत में बाल मजदूरी के खिलाफ काफ़ी लड़ाई लड़ी थी। तो ये एक सामाजिक कार्यकर्ता है जो बाल मजदूरी के खिलाफ आवाज़ उठाते हैं। कैलाश सत्यार्थी भारत के हैं ये। तो इन्हें वर्ष दो हज़ार चौदह का जो नोबेल पुरस्कार है वो मलाला यूसुफज़ई और के साथ में दिया गया था। ठीक है, मलाला यूसुफज़ई के बारे में आपको बता दूं कि ये पुरस्कार जो है इस साल का ग्लिट्समैन प्राइज़ मलाला यूसुफज़ई को दुनिया भर में जीवन की गुणवत्ता में सुधार में सक्रियता देने के लिए किया है और इसमें इन्हें लगभग एक लाख पच्चीस हज़ार अमेरिकी डॉलर दिए जाएंगे। और ये दो हज़ार चौदह में जब इनको नोबेल पुरस्कार मिला था तो ये सबसे कम उम्र की महिला थी शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाली। ठीक है, और ये लड़कियों की शिक्षा के लिए काफ़ी बढ़ावा दे रही हैं आज के समय में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, हाल ही में भारत के उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू किन तीन देशों की यात्रा पर गए हैं? तो ये एक्चुअली तीन देश है, पहला है बोत्सवाना, मलावी और जिम्बाब्वे, यानी कि इनमें से सभी इन तीन देशों की यात्रा पर भारत के जो उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू है वो गए हैं। तो अपनी तीन दिवसीय यात्रा में वह सबसे पहले बोत्सवाना जाएंगे और बोत्सवाना जाने के बाद वह जिम्बाब्वे जाएंगे और अंतिम चरण में वह मलावी जाएंगे। ठीक है, तो भारत के उपराष्ट्रपति जो है एम वेंकैया नायडू वो हाल ही में बोत्सवाना, मलावी और जिम्बाब्वे की यात्रा पर जाएंगे। तो यहाँ पर इन तीनों देशों की राजधानी और मुद्राओं के बारे में प्रश्न बिल्कुल एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो डिस्कस कर लेते हैं हम तीनों देश की राजधानी और मुद्राओं के बारे में। फ्रेंड्स, बोत्सवाना की राजधानी है गेबोरोने और यहाँ पर मुद्रा चलती है उसका नाम है बोत्सवाना पुला। और मलावा की राजधानी है लिलोग्वे और यहाँ पे मलावी क्वाचा मुद्रा चलती है। जिम्बाब्वे की राजधानी हरारे है और यहाँ की मुद्रा है डॉलर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर दस आज का, हाल ही में काजी अब्दुल सत्तर का निधन हो गया है, यह किस क्षेत्र से संबंधित है? तो ये एक्चुअली उर्दू लेखक थे। ठीक है, तो काजी सत्तर का हाल ही में निधन हो गया है, तो ये उर्दू लेखक थे। और मैं आपको बता दूं कि ये अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के उर्दू विभाग के पूर्व प्रमुख भी रह चुके हैं और इन्हें नाइनटीन सेवेंटी फोर में उन्नीस सौ चौहत्तर में पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था। ये पिचासी वर्ष के थे और इनका दिल्ली में निधन हो गया है। और इन्हें नाइनटीन सेवेंटी एट में यानी कि उन्नीस सौ अठहत्तर में गालिब अकादमी पुरस्कार से भी नवाजा जा चुका है। तो काजी अब्दुल सत्तर जो थे ये एक उर्दू लेखक थे जिनका हाल ही में पिचासी वर्ष की आयु में निधन हो गया है। फ्रेंड्स, ये थे आज के हमारे दस बेस्ट Currentaffairs. तो मैंने इस सीरीज़ में आज से दो जीके के क्वेश्चंस भी इंक्लूड किए हैं, यानी कि डेली में अब आपके लिए दस Currentaffairs के प्रश्न और दो जीके के क्वेश्चंस भी लेके आऊँगा। तो हमारा एक्चुअली जो क्वेश्चन नंबर ग्यारह और बारह बारह जो रहेगा वो Currentaffairs नहीं रहेगा, वो हमारा जीके का प्रश्न रहेगा। तो इनके ऊपर भी हम डिस्कस कर लेते हैं। हमारा आज का क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, ये एक्चुअली साइंस का क्वेश्चन है और ये जीके की कैटेगरी में ही आता है कि विटामिन ए विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग कौन सा है। तो विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है फ्रेंड्स? तो विटामिन ए की कमी से होता है रतौंधी यानी कि ब्लाइंडनेस, नाइट ब्लाइंडनेस। तो इस क्वेश्चन का आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर लास्ट वाला डी, रतौंधी। और मैं आपको बता दूं कि बेरी बेरी रोग जो है विटामिन बी की कमी से होता है, और स्कर्वी रोग विटामिन सी की कमी से होता है, और रिकेट्स जो है ये विटामिन डी की कमी से होता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर आपसे विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग पूछा है तो इसका आंसर हो जाएगा रतौंधी यानी कि नाइट ब्लाइंडनेस। ओके, और विटामिन ए का रासायनिक नाम भी आपसे पूछा जा सकता है तो इसका नाम है रेटिनॉल, रेटिनॉल। क्लियर है। अगला प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर बारह, भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो हर साल भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस जो है वो उनतीस अगस्त को मनाया जाता है। और बता दूं मैं आपको कि उनतीस अगस्त को जो भारत के हॉकी के जादूगर कहे जाते हैं श्री मेजर ध्यानचंद, उनका जन्मदिन है। तो हर साल उनतीस अगस्त को मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस के अवसर पर राष्ट्रीय खेल दिवस भारत में मनाया जाता है। इसमें कुछ और भी ऑप्शन है, उसके बारे में मैं आपको बता दूं कि पाँच सितंबर, तो पाँच सितंबर को भारत में शिक्षक दिवस मनाया जाता है। एक ऑप्शन दे रखा है यहाँ पे पाँच अक्टूबर। देखिए फ्रेंड्स, भारत में शिक्षक दिवस पाँच सितंबर को मनाया जाता है, लेकिन विश्व में शिक्षक दिवस जो है यानी कि विश्व शिक्षक दिवस जो है वो पाँच अक्टूबर को पूरे विश्व में मनाया जाता है, लेकिन भारत में शिक्षक दिवस पाँच सितंबर को मनाया जाता है। उनतीस अगस्त मैंने आपको बता दिया है राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाना मनाया जाता है और इस दिन मेजर ध्यानचंद का जन्म हुआ था। और बाईस मार्च जो ऑप्शन में है इस दिन मनाया जाता है विश्व जल दिवस। तो फ्रेंड्स ये थे आज के आपके दस Currentaffairs और दो जीके के क्वेश्चंस। आपको ये वीडियो कैसा लगा है प्लीज़ कमेंट्स करके बताइएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और जो इस चैनल से नए जुड़ रहे हैं वो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और इस वीडियो की Pdf file की लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, जहां पर जाकर आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो कल मिलते हैं फिर नए दिन के साथ, तीन नवंबर के Currentaffairs में आपके लिए लेके आऊँगा। और ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।